हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G62 Android mobile phone में power on sound setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको ये साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर साउंड के इस पेज में आने के बाद आपको सबसे नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको power on sound का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके सामने वाले बटन को आपको प्रेस करना है तो ये सेटिंग जो है आपकी power on sound की इनेबल हो जाएगी। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को जो है पावर ऑफ करेंगे, फिर इसके बाद जो है पावर ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में से जो है साउंड क्रिएट होगा, ठीक है। यानी कि जब भी स्विच ऑन करेंगे अपने फ़ोन को तो एक साउंड क्रिएट होगा, जो कि आपका मोबाइल फ़ोन जो साउंड क्रिएट करता है वही साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करती है। और यहाँ पर जो है आपको ये सेटिंग जो है ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके Motorola G sixty two Android mobile phone में कि इस सेटिंग को आप अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन नज़र आएगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है सर्च बार में टाइप करना है power on sound. तो यहाँ पर हम जो है power on sound यहाँ पे टाइप कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं नीचे की साइड में जो है एक ऑप्शन शो हो गया power on sound का। जब ये ऑप्शन आपके मोबाइल में भी शो हो जाता है तो आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आपको आ जाएगा और इस तरीके से इंडिकेट करेगा power on sound की इस सेटिंग को, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपने Motorola G sixty two Android mobile phone में इस सेटिंग को जो है शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं और इस सेटिंग को इनेबल करके आप यूज़ कर सकते हैं।